नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे आज के नई वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? I hope ठीक ही होंगे। भगवान आप लोगों को स्वस्थ रखे, मस्त रखे। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं paytm के बारे में। अगर आप लोग paytm के पेमेंट्स बैंक को इस्तेमाल करते हैं, paytm bank को इस्तेमाल करते हैं, तो 1 मई 2023 से आपके paytm payments bank के अंदर दोस्तों कुछ चार्जेस जो हैं बढ़ने वाले हैं। आपको paytm payments bank अब महंगा पड़ने वाला है, क्योंकि 1 मई 2023 से यहाँ पर paytm ने चार्जेस जो हैं वो रिवाइज कर रखे हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि किस किन नई सर्विसेज पर या किन सर्विसेज पर paytm ने जो है चार्जेस चालू कर दिए हैं paytm payment bank के अंदर। और दोस्तों कुछ सर्विसेज अभी भी फ्री हैं और कुछ सर्विसेज पे पैसे जो हैं घटा भी लिए गए हैं। तो पूरे डिटेल में आप लोगों को यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों बता दूँ, अगर वीडियो पे नए हैं, चैनल पे नए हैं, तो वीडियो कर दिए लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब, ताकि हमारी वीडियोस की अपडेट जो है वो आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं शुरू करता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा important notice revise bank charges effective from first May 2023। Dear bank customer, we wish to inform you to that the will bank will be revise its charges for select banking services with effect from 1st May 2023. The revision in charges has been made after careful consideration and analysis to ensure that we continue to provide you with quality services. चलिए तो यहाँ पर पहले हम लोग बात कर लेते हैं जो उनकी फ्री सर्विसेज हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। फिर आपको जहाँ पर इन लोगों ने चार्जेस बढ़ा दिए हैं, कुछ जगह चार्जेस कम कर दिए हैं, उसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर आप लोग वर्चुअल डेबिट कार्ड लेते हैं उसकी सर्विस फ्री है। Zero balance account and no balance non maintenance charges बिल्कुल फ्री है। Free Paytm UPI handle and unlimited UPI transaction ये भी फ्री है। Unlimited bill payments using BBPS ये भी फ्री है। Unlimited fund transfer through IMPS, NFT and RTGS ये भी फ्री है। Online passbook and email statement ये भी फ्री है। Unlimited free transaction using Paytm bank debit card, Paytm payment सब कुछ फ्री है। तो चलिए अब जो चार्जेस यहाँ पर लग रहे हैं उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा, डायरेक्टली सीधा मैं लेके आ गया हूँ चार्ज टाइप, एग्जिस्टिंग चार्जेस और रिवाइज चार्जेस जो हैं। दोस्तों पहले अगर आप लोग cheque return due to financial reason, अगर आप लोगों का चेक रिटर्न हो जाता था फाइनेंशियल रीजन की वजह से, तो पहले जो चार्जेस थे पहले पाँच सौ रुपये आप लोगों को लगते थे, लेकिन रिवाइज चार्जेस में अब आपको उसके ऊपर कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे, जीरो चार्जेस कर दिए गए हैं। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ये जो जो लोगों के चेक बाउंसेज कम होते हैं।
अब यहाँ लिखा है NACH return due to financial reason NACH। यहाँ पर पहले जो चार्जेस थे कुछ भी नहीं थे, अब सौ रुपये आप लोगों को नाच रिटर्न पर लगाए जाएंगे। नैच रिटर्न यानी एनएसीएच दोस्तों क्या होता है, जब भी आप लोग अपने बैंक अकाउंट पर ऑटो डेबिट लगाते हैं, कहीं आपने लोन लिया है या कहीं पर क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी यूज़ करी है और उसको ईएमआई में कन्वर्ट कराते हैं, ऑटो डेबिट आप लोग अपने अकाउंट से सेट कर देते हैं, तो अगर ऑटो डेबिट आपका फेल हो गया तो पहले जो आपको चार्जेस paytm पेमेंट बैंक पर नहीं लगते थे, अब आपको यहाँ पर सौ रुपये के चार्जेस जो हैं वो देने पड़ेंगे। अब यहाँ पर लिखा है cash deposit load cash banking points included branches, यानी कि आप लोग कैश लोड करते हैं या फिर डिपॉजिट करते हैं तो पहले आप लोगों को कोई भी चार्जेस नहीं लगते थे, लेकिन यहाँ पर अब जो है पच्चीस हज़ार रुपये तक ये फ्री है कि आप लोग पैसे ऐड करिए या फिर डिपॉजिट विड्रॉल करिए या डिपॉजिट करिए, आप लोगों को पच्चीस हज़ार तक कोई भी चार्ज नहीं लगने वाला है। लेकिन पच्चीस हज़ार रुपये के बाद आपको हर हज़ार रुपये के स्पेंड पर पाँच रुपये दोस्तों प्लस जीएसटी चार्जेस जो है देने पड़ेंगे। पच्चीस हज़ार के बाद हर हज़ार रुपये के विड्रॉल या डिपॉजिट पर पाँच रुपये प्लस जीएसटी आप लोगों को यहाँ पर देना पड़ेगा। अब यहाँ लिखा है कैश विड्रॉल। अगर आप लोग कैश विड्रॉल यहाँ पर करते थे तो पहले कोई चार्ज नहीं था, लेकिन यहाँ पर भी सेम वही है कि पच्चीस हज़ार तक कोई चार्ज नहीं है। पच्चीस हज़ार रुपये के बाद पाँच रुपये पर हज़ार रुपये पर और प्लस जीएसटी आप लोगों को देना पड़ेगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ है ATM plus micro ATM transaction. यहाँ पर पहले paytm बैंक्स में अनलिमिटेड फ्री था, आप लोगों को कोई चार्ज नहीं देना पड़ता था, और अभी भी दोस्तों यहाँ पर अनलिमिटेड फ्री है। अदर बैंक में एटीएम में भी आप लोगों को मंथली फ्री था और अभी भी अदर बैंक एटीएम में आपको मंथली फ्री दिया जा रहा है। लेकिन जो मेट्रो सिटीज़ है लाइक दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, जो भी मेट्रो सिटीज़ हैं, यहाँ पर आप लोगों को नॉन पे यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन है मेट्रो ट्रांजैक्शन में पांच ट्रांजैक्शन मंथली फ्री है। वहीं नॉन मेट्रो जो नॉन मेट्रो सिटीज़ है या नॉन मेट्रो जो विलेजेस हैं वहाँ पर भी पांच ट्रांजैक्शन फ्री है, और लेकिन उसके बाद पांच ट्रांजैक्शन के बाद भी आप लोगों को यहाँ पर फ्री दिया जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को मेट्रो सिटीज़ के अंदर बियॉन्ड फ्री लिमिट्स के बाद कैश विड्रॉल इक्कीस रुपये ट्रांजैक्शन प्लस जीएसटी देना पड़ेगा। और यहाँ पर भी आप लोगों को कैश ट्रांजैक्शन जो आपकी बियॉन्ड लिमिट हो जाएगी उसके बाद आप लोगों को जीएसटी जो है यहाँ पर देना पड़ेगा। नॉन फाइनेंशियल में आपको आठ रुपये प्लस टैक्स देना पड़ेगा प्लस जीएसटी, और सेम यहाँ पर भी आप लोगों को विलेज साइड में भी नॉन फाइनेंशियल आठ रुपये ट्रांजैक्शन प्लस जो है जीएसटी आप लोगों को देना पड़ेगा। डेबिट कार्ड सब्सक्रिप्शन फीस नीचे जो यहाँ पर लोगों द्वारा रखा है, डेबिट कार्ड इशुएंस फीस ढाई सौ रुपये इंक्लूसिव और GST, debit card annual fee डेढ़ सौ रुपये इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी ये पहले था, और अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर डेबिट कार्ड जो इशुएंस फीस है वो ढाई सौ रुपये थी आपकी, और अब आप लोगों को यहाँ पर ढाई ढाई सौ रुपये ही आपको एनुअल फीस देनी पड़ेगी। पहले जो एनुअल फी थी डेबिट कार्ड की वो डेढ़ सौ रुपये थी, लेकिन अब आपको जो डेबिट कार्ड की एनुअल फी देनी पड़ेगी वो ढाई सौ रुपये देनी पड़ेगी, यानी सौ रुपये एनुअल फी यहाँ पर बढ़ा दी गई है डेबिट कार्ड पर। डेबिट कार्ड अगर आप लोग नया परचेज करते हैं तो पहले भी ढाई सौ रुपये चार्ज था प्लस जीएसटी, और अभी भी ढाई सौ रुपये चार्ज प्लस जीएसटी है। पहले एनुअल फी डेढ़ सौ रुपये थी और अब जो एनुअल फी है दोस्तों वो आपकी ढाई सौ रुपये है, यानी सौ रुपये यहाँ पर भी चार्जेस जो है वो बढ़ा दिए गए हैं। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि चार्जेस में कुछ ज़्यादा भी इंक्रीमेंट नहीं किया गया है, थोड़े बहुत चार्जेस इंक्रीमेंट किए गए हैं। आई होप आप लोगों को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। बाकी क्या आप लोगों को इससे फ़र्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा हमारे को comment सेक्शन में बताइएगा। बाकी हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।